Hello everyone, welcome to my channel. और आज मैं बनाने वाली हूँ mix veg. और mix veg इसलिए क्योंकि बहुत सारी सब्जियाँ हैं, वो थोड़ी थोड़ी सी बची हुई है। उसको अगर अलग अलग बनाने जाएँ तो बहुत टाइम लगेगा और मतलब दो आदमी का ढंग से नहीं हो पाएगा। तो उसी में कुछ सब्ज़ी मिला करके फिर mix veg बना दे रहे हैं। तो mix veg के लिए बहुत सारी मैं सब्ज़ी ली हूँ जो बची हुई सब्ज़ियाँ थी हमारे घर में। वैसे तो आप कुछ भी सब्ज़ी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं कढ़ाई में जीरा और लहसुन डाल करके इस और लाल मिर्च डाल करके तड़का लगा ली हूँ और उसके बाद फिर आलू डाली हूँ मैं। तो आलू आलू डाल करके इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ी देर के लिए फ्राई फ्राई करेंगे। और उसके बाद फिर इसमें प्याज डालेंगे और प्याज डालकर भी थोड़ा फ्राई करेंगे, क्योंकि आलू जो है वो फ्राई होने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए उसको थोड़ा पहले डालेंगे। और प्याज, बीन्स ये सब वन बाई वन करके डालते जाएँगे, दो दो मिनट के अंतराल पर सब डाल देंगे। तो यहाँ पे बीन्स भी था, वो बहुत कम था, लगता है कि सात आठ ही बीन्स बचे हुए थे। उसके बाद शिमला मिर्च था, वो आधा बचा हुआ था, तो शिमला मिर्च भी मैं डाल दी। उसके बाद गाजर था एक बचा हुआ, खैर गाजर का तो कोई बात ही नहीं था, गाजर कार्तिक को मैं दे देती, कार्तिक गाजर खा लेता है, लेकिन वही था कि चलो इसमें मैं डाल ही देती हूँ क्योंकि गाजर का टेस्ट अच्छा आता है mix veg में। थोड़ी सी गोभी बची हुई थी <clears throat> तो आलू गोभी की सब्जी हो जाती, थोड़ी सी थी लेकिन वो हो जाती, लेकिन मैं सोची कि चलो डाल देते हैं इसमें, क्योंकि आज मुझे सब्जी भी लाने जाना है, तो इसकी वजह से मुझे लगा कि जो बाकी बची हुई सब्जियां हैं वो सारा सब्जी मैं निपटा लेती हूँ। और थोड़े से पत्ता गोभी हैं, तो सारी सब्जियों को मिला करके मैं mix veg बना रही हूँ। और ऐसे भी हमारे यहाँ mix veg बहुत पसंद किया जाता है, सबको बहुत पसंद आता है। तो यहाँ पे जो है वो पत्ता गोभी और गोभी भी मैं डाल दी हूँ और डाल करके और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये लो फ्लेम पर पकता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है और इसे बहुत ज़्यादा फ्राई करने का ज़रूरत ही नहीं है, इसको अपना ही टेस्ट बहुत अच्छा है। और इसमें मैं जो रेगुलर के मसाले हैं, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर, वही मैं अभी डाली हूँ। और उसके बाद फिर थोड़ा सा मैं फ्राई कर ले रही हूँ। हल्दी मैं देख ले रही हूँ कि कहीं ज़्यादा तो नहीं है, क्योंकि सब्जी में हल्दी बराबर होना चाहिए, ज़्यादा होता है तो फिर वही है कि हल्दी का टेस्ट अच्छा नहीं लगता, बहुत ज़्यादा हो जाता है तो।
तो इसकी वजह से। और यहाँ पे मैं ये सब्ज़ी मसाला एवरेस्ट का डाल दे रही हूँ एक चम्मच के लगभग। तो इसका टेस्ट जो है वो काफ़ी अच्छा आता है सब्ज़ी में। और इसको भी मैं चला ले लूँगी। और अभी तक देखें कि मैं नमक नहीं डाली हूँ, बस थोड़ा सा दो चार मिनट और चलाने के बाद फिर इसमें टमाटर डाल देंगे, क्योंकि हमको बहुत ज़्यादा सब्ज़ी को फ्राई नहीं करनी है। और धनिया पत्ता जो काट के रखे थे वो डाल देंगे। तो और इसको चला लेंगे, क्योंकि ये सब्ज़ी है ना वो बहुत ज़्यादा फ्राई करके भी बनाइए तो भी अच्छा लगता है, और ऐसे भी बनाइए तो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा और मैं चला ले रही हूँ। और ये देखिए हमारी सब्ज़ी जो है अच्छे से मिक्स हो गई है, हल्दी पूरा पूरा बराबर पड़ा है। तो जब मैं हल्दी डालती हूँ ना तो थोड़ा देर मैं चला के देख लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं नमक डाल रही हूँ। तो नमक भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे मैं नमक डाल के और फिर चला दूँगी। नमक डाली हूँ तो सब्ज़ी में पानी छूटेगा ही छूटेगा। तो और ये सारी जो ग्रीन वेजिटेबल्स रहती है इसमें बहुत पानी रहता है, तो नमक डालिए तो बहुत पानी रिलीज करता है, तो ये अपने से पक जाएगा। अब यहाँ मैं आ गई हूँ रोटी बनाने के लिए। एक तरफ मैं सब्जी चढ़ा दी हूँ जो कि धीरे धीरे होते रहेगा, और इधर मैं रोटी बना ले रही हूँ। तो यहाँ गेहूँ की रोटी मैं बना रही हूँ, जो रेगुलर बनता है वही रोटी बना रही हूँ। और आज मैं अपने लिए रागी की रोटी भी बनाने वाली हूँ। तो दो मैं रागी की रोटी बनाऊँगी और अभी मैं गेहूँ की रोटी जो कि कार्तिक और हस्बैंड जो है वो खाएँगे। तो रोटी ही हमारा सुबह का नाश्ता होता है ज़्यादातर। तो यहाँ पे रोटी हमारी बन गई है और थोड़ा थोड़ा डस्टिंग कर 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 आटा मैं बनाई हूँ। चलिए तो फटाफट रोटी बना लेते हैं। और रोटी बनाने में तो खैर मत पूछिए, महारत ही हासिल हो गया इतने सालों से जो रोटी बना रही हूँ मैं। तो रोटी और सब्जी हमारे यहाँ का मेन जो है नाश्ता है, वो ज़्यादातर लोग यही खाते हैं। गर्मी में दही, अभी सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ रही है यहाँ पे, बिल्कुल दो दिन से धूप नहीं निकली है, तो इसकी वजह से दही वगैरह तो नहीं है। खाना भी अभी बस मकर संक्रांति आएगा तो उसमें दही फिर खाएंगे।
तो इसलिए दही अभी नहीं नहीं तो रोटी रोटी, सब्ज़ी और दही। ये जो है हमारे यहाँ का बहुत पसंदीदा नाश्ता या रोटी दही ये। तो देखिए रोटी जो है वो हमारी पहली रोटी बन गई है और फटाफट इसको हम फुला लेते हैं। और तब तक सब्ज़ी हमारी जो है वो दूसरे चूल्हे पे हो रही है धीरे धीरे क्योंकि उसे बहुत धीरे धीमे धीमे आँच पे पानी नहीं डाल, डालेंगे उसमें, वो अपने ही पानी से पक जाएगा तो धीमे धीमे आँच पर हो रही है। वो और ये रोटी जो है वो फट गया है, भाप निकल रहा है इधर से। तो फटाफट रोटियाँ भी जो कार्तिक की दो रोटी, हस्बैंड की दो रोटी और मेरी जो है वो, और बाबू का तो मर्ज़ी के ऊपर है, एक रोटी ऐसे मैं बना देती हूँ उसकी, कभी बनाती हूँ कभी नहीं बनाती हूँ, लेकिन उसकी मर्ज़ी पर है, कभी खाता है कभी एकदम नहीं खाता है और कभी गर्म ही रोटी खाता है, तो उसके लिए फिर तुरंत बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे बस मैं उन दोनों के लिए रोटी बना लूँगी और अपने लिए मैं जो है वो रागी वाली रोटी बना ले रही हूँ। तो ये जो है गेहूँ वाली रोटी बन गई है और अब मैं उस तरफ़ से इस तरफ़ चूल्हे पे कर दी हूँ ताकि मुझे ये इस तरफ़ मतलब कि थोड़ा चलाने वगैरह में आसान रहे, तो इसकी वजह से। और ये देखिए सब्जी कितनी कितना सारा पानी जो है वो छोड़ दिया है और बहुत पानी छोड़ दिया है और ये अपने से सारी सब्ज़ी पक गई है। बस थोड़ी सी घुटी घुटी सी सब्ज़ी हम लोग को अच्छी लगती है, तो वही है कि थोड़ा सा और पका देंगे इसे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए, क्योंकि ऐसा ऐसा तो सारी सब्ज़ी पक गई है, लेकिन थोड़ी सी मिक्स मिक्स सब्ज़ी ज़्यादा अच्छा लगता है हम लोगों को, तो इसकी वजह से। तो चलिए ये ढक देते हैं और फिर से इसे थोड़ा देर और पका लेते हैं। और जब तक ये पक रहा है तब तक हम यहाँ पे बना रहे हैं रागी की रोटी। तो उसके लिए क्या करेंगे कि पानी गर्म करेंगे और पानी गर्म करके ये जो हांडी है इसमें पानी डाले हैं और पानी अच्छा से गर्म होना चाहिए। और इसमें मैं रागी डाली हूँ तो मैं अपने अंदाज से ही डालती हूँ, तो जितना पानी मैं डाली हूँ मतलब एक कप के लगभग होगा, उसी के अनुसार एक से सवा कप के लगभग मैं आटा डाल दे रही हूँ। ऐसा मेरा कुछ अंदाज़ा नहीं है, बस ये है कि मैं पानी में घोल रही हूँ आटा और उसके बाद फिर मैं देख रही हूँ कि कितना आटा, थोड़ा और आटा पड़ेगा क्या, तो इसमें थोड़ा सा आटा और जाएगा क्योंकि पूरा पानी है प्रॉपर एब्जॉर्ब कर लिया है और लेकिन थोड़ा गीला गीला लग रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा मतलब कि ड्राई नहीं होगा, तो थोड़ा सा आटा और डालेंगे और डाल करके और उसमें 10 से 15 मिनट तक का ऐसा ही छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाए, हल्का गर्म ही रहे, बहुत पूरा ठंडा नहीं हो, हल्का हल्का मतलब कि गर्म हो रहे, जो कि आराम से हाथ से हम लोग गूँथ सके तो वैसा गर्म रहेगा, तब इसको जो है हम रोटी बनाएँगे। तो इसे ढक करके आराम से छोड़ देंगे ताकि आटा जो है वो अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे सब्ज़ी जो है वो हमारी हो गई है और ये बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और यहाँ पे आटा गिर गया था तो टाइम टू टाइम साफ़ करते रहना चाहिए। किचन का स्लैब नहीं तो बहुत गंदा हो जाता है, बहुत गंदा हो जाता है तो फिर बनाने में फिर मज़ा नहीं आता है। तो वही है कि जैसे मुझे कुछ गिरा, पानी गिरा या तो फिर आटा गिरा, ये सब गिरा तो मैं टाइम टू टाइम मतलब कि सब साफ़ करती ही रहती हूँ क्योंकि फिर मुझ, मज़ा नहीं आता है काम करके। मुझे ऐसा लगता है कि फिर काम आगे बढ़ ही नहीं रहा है इस तरीके का। तो देखिए, सब्ज़ी भी हमारी हो गई, अब इधर आटा जो है वो भी हमारा हो गया है। और ये जो है वो हल्का मतलब गर्म है, बहुत ज़्यादा नहीं, इतना गर्म है कि हाथों मतलब गूँथ सकते हैं, हाथों को सहने, सह ले। तो इससे ऐसे गूँथ लेंगे जल्दी जल्दी करके। और ये देखिए हमारा जो आटा है वो खूब बढ़िया से लग गया है, खूब अच्छे से बन गया है। तो अब चलते हैं रोटी बनाने। तो यहाँ पर मैं रागी का ही आटा ली हूँ डस्टिंग के लिए, और एक रोटी मैं बनाई हूँ, दूसरा रोटी मैं बनाऊँगी। जैसे गेहूँ का आटे का रोटी बनाते हैं ना, तो वैसे ही बना लेंगे, बस ये वाली आटा थोड़ी सी मोटी, मोटा रहता है आटा का रोटी ये वाला, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा मोटा रहता है ये वाला आटा का रोटी। तो दो रोटी हमारी बनी है और ये हो गया हमारा ब्रेकफास्ट का। तो इसको भी सेम उसी तरीके से जैसे गेहूँ का आटा बनाते हैं वैसे, बस इसको जो आटा तैयार करने का है ना तरीका वो थोड़ा अलग है, बाकी रोटी बनाने का तरीका सेम वही है। जैसे आप गेहूँ के आटे में पीछे में दाग लग जाता है, उसके बाद फिर ऊपर से ड्राई हो जाता है, तब फिर पलटते हैं, फिर दूसरी बार पलटते हैं जब पीछे में दाग लग जाता है तब तब रोटी फिर फूलती है। तो वो सेम वही चीज़ है और ये खाने में मुझे बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो आट रोटी है वो तैयार हो गया है रागी का। अब इसको देखिए पीछे से एक, एक बार ड्राई हो गया है तो दूसरी बार पलटे मारे हैं और पल, पलटने के बाद फिर इसको फुला लेंगे। तो देखिए हमारी जो अच्छे से फूल गई है और रागी की रोटी तैयार हो गई हमारी। इसी तरीके से दूसरा रोटी भी तैयार कर लेंगे और फिर हमारा ब्रेकफास्ट जो है रेडी हो जाएगा। तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। तो चलिए हमारी रोटी तैयार हो गई है, फिर मिलेंगे आपसे नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।